जय हिंद guys, welcome back to Doon Indian Defence Academy. तो मैंने प्रीवियस क्लास में आपको life cycle of a star का पहला फेज बताया था, तो आज मैं आपको उसका सेकंड फेज बताने वाला हूं और फिर हमारा ये टॉपिक कवर अप हो जाएगा। और ध्यान रखें, मैं अगली क्लास जो बनाने वाला हूं इसके बाद की क्लास होगी मेरी सूरज के ऊपर, सन। ठीक है, हमने पहले कॉस्मोलॉजी पढ़ा, यूनिवर्स से संबंधित चीजें, सोलर सिस्टम, उसके बाद हमने life cycle of a star पढ़ रहे हैं, उसके बाद मैं अगला टॉपिक सन, और सन का क्लास जब मैं कंप्लीट करूंगा उसमें मैं आपको अगली क्लास के बारे में पहले ही इन्फॉर्म कर दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बेटा प्रीवियस क्लास में मैंने आपको बताया था कि कैसे नेबुले क्लाउड से एक ब्लैक ड्वार्फ बनता है। अब आज मैं बताने वाला हूं उसका सेकंड फेज। ठीक है, चलिए सेकंड फेज में क्या होता है उसकी बात। बच्चों मैंने यहाँ पे दो आपकी कंडीशन रखी है। अगर कोई तारा ऐसा है जिसका mass, if mass of a star is equal to this, अगर किसी तारे का मास सूरज के मास से इतना गुना है, या फिर सेकंड कंडीशन है किसी तारे का मास सूरज के मास से तीन गुना है, तो अब होगा क्या? मैं पहली कंडीशन और दूसरी कंडीशन दोनों समझा रहा हूं, ध्यान रखो। कंडीशन नंबर वन, ये नेबुले क्लाउड तो बनेगा ही बनेगा। नेबुले क्लाउड से यहां तक का जो स्टार बनने की जो प्रक्रिया है वो सेम रहेगी। अब डिफरेंस कहां आएगा समझो, क्योंकि ये तारा ऐसा है जिसका मास सूरज के मास से ज्यादा है, तो ऐसे में तारे के अंदर का जो कोर है, जो स्टार है, उस मास की ग्रेविटी भी ज्यादा होगी। तो यहां पर तारे में डिफरेंस पहला देखो, यहां पर एक छोटा तारा बन रहा है और यहां पे क्या बन रहा है, तारे का साइज काफी बड़ा हो गया। यहां पर एक रेड जायंट बना, यहां पर सुपर रेड जायंट बना। भाई मैंने यही बताया था कि लाल दानव का साइज हमारे सूरज से 10 से 100 गुना तक हो सकता है, तो ये सुपर रेड जायंट आप समझ सकते हैं कि ये उससे भी बड़ा हो सकता है। अब यहां सुपर रेड जायंट के बाद एक्सप्लोजन होगा, जैसे यहां पर एक्सप्लोजन हुआ था। वो एक्सप्लोजन क्यों हुआ था मैं प्रीवियस क्लास में बता चुका हूं, क्योंकि अंदर का जो हाइड्रोजन है वो खत्म हो रहा है। अब जैसे ही hydrogen is going to run out of fuel, hydrogen खत्म होने लगेगा, तो उस, उसकी वजह से क्या होगा, अंदर ग्रेविटी की वजह से जो है वो तारा कोलैप्स कर जाएगा और बाहर की लेयर जो एक्सपेंड कर रही थी वो एक्सप्लोड कर जाएगी। तो जब ये red giant, super red giant में एक्सप्लोजन होगा तो उस एक्सप्लोजन को सुपरनोवा एक्सप्लोजन कहेंगे, जबकि इस वाले में हमने नाम क्या रखा था, नोवा एक्सप्लोजन। तो सुपरनोवा और नोवा क्या है, डाइंग स्टार। अब जब सुपरनोवा एक्सप्लोजन होगा तो ध्यान रखना इस सुपरनोवा एक्सप्लोजन में अब दो कंडीशन आएगी। अगर तारे का मास ए कंडीशन वाला है तो ध्यान रखना सुपरनोवा एक्सप्लोजन के बाद, सुपरनोवा एक्सप्लोजन के बाद अगर कंडीशन ए है तो ये तारा बनेगा न्यूट्रॉन स्टार। और अगर सुपरनोवा एक्सप्लोजन के बाद, भाई अगर तारा ये बी कंडीशन वाला है तो ये तारा बनेगा ब्लैक होल। अब दोनों में अंतर क्या है वो समझे। अब ये जो न्यूट्रॉन स्टार है, what is this neutron star? ये तारे का अंदर का जो कोर है इसका मास भी बहुत ज्यादा है, ग्रेविटी भी ज्यादा है, तो ऐसे में क्या होता है, अंदर के जितने भी प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो सारे कंबाइंड होकर के न्यूट्रॉन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब क्योंकि उसके सारे इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स न्यूट्रॉन्स में कन्वर्ट हो गए, तो इसी वजह से ये तारे को हमने नाम दिया न्यूट्रॉन स्टार। जबकि सुपरनोवा एक्सप्लोजन में अगर तारे का मास सूरज के मास से तीन गुना है, तो ऐसे में अब जो तारा बनेगा उसमें अंदर का जो ग्रेविटी, ग्रेविटी है, अब उस, अब दोनों में देखो डिफरेंस कहाँ आया। यहां पर तो प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन सब कंबाइंड हो गए न्यूट्रॉन में, ब्लैक होल में क्या है, इसका मास बहुत ज्यादा होने की वजह से इसकी डेंसिटी ज्यादा हुई, और डेंसिटी के ज्यादा होने की वजह से उसका ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा हुआ, और ग्रेविटेशनल फोर्स इतना ज्यादा हुआ कि उसने क्या करा, आप उदाहरण से समझ, समझाता हूं मैं। भाई सुपरनोवा एक्सप्लोजन किसमें हुआ? एक ऐसे तारे में जो मैसिव स्टार है, यानी कि जिस तारे का मास सूरज के मास से तीन गुना ज्यादा है। तो ऐस, ये कब, इसमें क्या होता है ना, जो आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि electrons are out on the outer shell, electrons जो होते हैं वो आउटर शेल में होते हैं, तो वो इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन्स अपने शेल को छोड़ करके अंदर की तरफ आने शुरू हो जाते हैं, और जब इलेक्ट्रॉन्स अपने आउटर शेल को छोड़ करके कोर की तरफ आते हैं तो वो जो कोर है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, वो संकुचित होगा, और संकुचित होने के संग उसकी डेंसिटी बढ़ेगी, डेंसिटी के बढ़ने से ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ेगा, तो वो ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ते बढ़ते इतना इनफाइनाइट ग्रेविटेशनल फोर्स गुरुत्वाकर्षण हो जाएगा कि जब एक्सप्लोजन होता है तो वो पदार्थ जो अंदर का बच गया उसी पदार्थ को हम ब्लैक होल कहते हैं। और हमने नाम ब्लैक होल क्यों दिया, उसका कारण सिंपल सा है कि यहां पर ब्लैक होल में ध्यान रखना उसकी ग्रेविटी इतनी ज्यादा थी कि उसने सारे पदार्थ को निगल लिया। इसका मतलब वो अपने सराउंडिंग हर चीज को निगलता चला जा रहा है, निगलता चला जा रहा है। इसकी फोटो मैं बता रहा हूं, दोबारा समझो। मैंने कहा कि दो कंडीशन है, अगर किसी तारे का मास इतना है तो वो न्यूट्रॉन स्टार, तारे का मास इतना है तो वो ब्लैक होल। ब्लैक होल क्यों बना? क्योंकि उसके इलेक्ट्रॉन जो थे वो अंदर वाले शेल, शेल में आने लग गए और उससे वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ, तो डेंसिटी बढ़ी, ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ा, और ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ते बढ़ते इन्फानाइट हो गया, जिसने प्रकाश को भी खा लिया। तो सब कुछ एब्जॉर्ब कर चुका है, इसलिए उसका नाम रख दिया ब्लैक होल। अब इसकी फोटो दिखाने वाला हूं मैं आपको, ओके। <clears throat> देखो ये बेटा दिस इज अ प्रोटोस्टार, ये आपका एक प्रोटोस्टार का मैंने एक फोटो दिखाई है, ओके। इसके बाद देखो दिस इज ब्लैक ड्वार्फ, जो मैंने बोला कि ब्लैक ड्वार्फ ऐसा इमेजिन किया गया है, अब हालाँकि हम कह नहीं सकते क्योंकि अभी तक कोई ब्लैक ड्वार्फ बना नहीं है। इसके बाद दिस इज ब्लैक होल। अब आप देख रहे हो ब्लैक होल, ये है आपका ब्लैक होल, क्योंकि इसमें कई डायमेंशन है, ग्रेविटेशनल फोर्स इतनी ज्यादा है कि ये सब चीज को क्या कर रहा है, अंदर की तरफ एब्जॉर्ब करता जा रहा है। तो ऐसा अज्यूम किया गया है कि इस तरह का कुछ ब्लैक होल, ब्लैक होल जो है ये दिखेगा। ओके, तो मैंने यहां पर <clears throat> कंडीशन बनाई है ब्लैक होल की। क्लियर हो गया? देखो ये एक फोटो है आपकी नेबुले क्लाउड की, this is nebulae cloud, this is pulsar. अच्छा मैं पल्सर और बता देता हूं, what is this pulsar is about. जब एक तारा सुपरनोवा एक्सप्लोजन को पहुंचता है तो क्योंकि वो तारे का पदार्थ कोर रोटेट कर रहा है तो बहुत फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन स्टार, दोबारा बोल रहा हूं, a fast moving neutron star, ध्यान रखना न्यूट्रॉन स्टार बहुत डेंस होता है, और ये फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन स्टार जैसे ही एक्सप्लोड हुआ तो वो घूमता हुआ, स्वर्ल करता हुआ, रोटेट करता हुआ जो तारा है वो tremendous amount of radiation with very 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 high velocity emit करेगा। यानी कि एक घूमता हुआ न्यूट्रॉन स्टार बहुत हाई वेलोसिटी रेडिएशन इमिट करता है, तो उसी high radiation emitting, high velocity emitted radiation को, बहुत गति से निकलने वाली रेडिएशन को आप पल्सर कहते हैं। देखो मैंने ये क्या लिखा है, super dense rapidly spinning neutron, बहुत ज्यादा डेंसिटी वाला, तेजी से घूमने वाला जो तारा रह जाता है सुपरनोवा के बाद, ठीक है, तो उस तारे से निकलने वाली जो रेडिएशंस हैं उन्हीं को हम नाम देते हैं पल्सर्स। ठीक है, तो देखो बच्चों मैंने आपको जो है यहां पर फोटोज के द्वारा समझाने का प्रयास किया है। देखो दिस इज व्हाइट ड्वार्फ, यह है बेटा व्हाइट ड्वार्फ, ठीक है। और मैंने आपको life cycle of a star में स्टार्टिंग से समझ लो, मैंने आपको नेबुले बताया, फोटो दिखा दी, मैंने आपको प्रोटोस्टार की फोटो दिखाई, मैंने आपको क्लियर किया डिस्क बनेगा, प्रोटोस्टार बनेगा, स्टार बनेगा, लाल दानव बनेगा, फिर लाल दानव बनने के बाद व्हाइट ड्वार्फ, ब्लैक ड्वार्फ, ये प्रीवियस क्लास में बताया था। आज की क्लास में मैंने आपको बताया कि अगर मासिव स्टार है, बहुत ज़्यादा तारा, तारे का मास सूरज से ज़्यादा है, तो ऐसे में रेड जायंट की जगह सुपर रेड जायंट और नोवा की जगह सुपरनोवा एक्सप्लोजन, और उसके बाद फिर दो कंडीशन ए और बी वाली, ए में न्यूट्रॉन स्टार, बी में ब्लैक होल। तो उम्मीद करता हूं कि आपको तारे की लाइफ से संबंधित बेसिक चीजें समझ में आई। अच्छा एक चीज और मैं आपको बताऊं बेटा, देखो क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस होती है ना, तो ऑनलाइन क्लासेस में जो है बच्चे के पास लिमिटेड मैटर पहुंच पाता है, क्योंकि जब बच्चा यहाँ समक्ष होता है तो उसमें क्या फर्क पड़ता है, बच्चा जब ऑफलाइन क्लास के लिए आ रहा है तो बच्चे के काफी सारे डाउट्स होते हैं, तो हम उस समय इस बताए हुए कंसेप्ट को और बारीकी से ओपन करते हैं, उस रेशे को एक एक करके समझा पाते हैं। क्लास में ऑफलाइन इंटरेक्शन से क्लास का एक तो हेल्दी डिस्कशन होता है और वो टॉपिक और बेहतर समझ में आता है, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं आपसे उम्मीद यही करूंगा कि आप जो भी कोई कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ऑफलाइन कोचिंग में ज़्यादा आपको एडवाइस करूंगा कि आप ऑफलाइन कोचिंग की तरफ ही भागें, ऑफलाइन कोचिंग को आप प्रेफर करें। ऑनलाइन कोचिंग सिर्फ इसलिए होती है जो बच्चे एफर्ट नहीं कर पा रहे हैं और आपको आइडिया लग जाता है कि टीचर्स वहां किस तरह से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो anyways, all the best for your upcoming examination. बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। ऐसे ही हमारे संग जुड़े रहें और मेरी वीडियोस को आप देखते रहें, लाइक करें, शेयर करें। अगली क्लास में आपके लिए आपके सामने जल्दी ही प्रस्तुत होऊंगा। टिल देन, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।